नमस्ते, आप सभी को दीपावली की शुभकामनाएँ। दीप ज्योति नमोस्तुते। और दीपावली के बारे में और, और दीपावली से संबंधित बातों के बारे में आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं Kaartik Gor जी, और हम बात करेंगे कि दीपावली का महत्व क्या है। स्वागत है आपका कार्तिक जी आज के इस Jaipur Dialogues के शो पर।
नमस्ते, दीपावली की सबों को विशेष एंड नमः शिवाय।
और पहले आपको धन्यवाद दे दूं कि आप आए दुबई से, हमारे Jaipur Dialogues एनुअल समिट में आपने भाग लिया और आपने अनुभव भी किया होगा कि कैसी ऊर्जा थी, और निश्चित रूप से भविष्य के लिए ऐसा लगता है कि ये बड़ा एक सार्थक संदेश भी है। और हमने अडॉप्ट भी किया, हमने एक रेजोल्यूशन अडॉप्ट, डिक्लेरेशन अडॉप्ट किया कि सनातन धर्म ही राष्ट्रवाद है, और एक प्लेज भी अडॉप्ट किया, वो भी आपने, आप थे वहाँ पर, आपने देखा था। तो इसी संदर्भ में आप क्या लगता है कि यह जो दीपावली है ये कुछ विशेष है क्या? क्या एक पुनर्जागरण हो रहा है क्या हिंदुत्व का?
अ, संजय जी, उसके हम आए उस पे, उसके पहले मैं कहना चाहता हूँ मेरा अनुभव क्या था जयपुर की कॉन्फ्रेंस में। And I would like to say कि it was one of the finest experience. और ये मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ तक क्योंकि आप सामने हो, बट ये फैक्ट ऑफ लाइफ है कि it was so well organise, the discussions really were in depth. और इनफैक्ट एक जो पार्टिसिपेंट था उसने मुझे बोला कि कार्तिक जी मुझे लग रहा है कि मैं थ्री इडियट्स का आमिर खान हूँ, सब जगह ज्ञान बट रहा है और मुझे पता नहीं है कि मैं कहाँ बैठूं। And that that is a fact of life, क्योंकि एक जगह पे मेन टाउन पे मेन सेंटर पे चल रहा है, कहीं पे राउंड टेबल चल रहा है, कहीं पे बाहर चल रहा था, and all the discussions were very good, all the speakers were fantastic.
Hello hello.
So काफी लोगों ने मुझे बोला, तो ये एक बहुत बड़ा एक आपके लिए टेस्टिमोनियल है कि coming from the people in general that they were enjoying so much. तो kudos to you, kudos to your team. मेरा हमेशा ये कहना है कि भाई Surya is the giver of Rajyoga, but सूर्य के पास जब तक शनि ना हो तब तक वो कुछ नहीं कर सकता है। इसका मतलब ये है कि a king is as good as his praja. अगर प्रजा ही नहीं है तो राजा काहे का। So if you don't have a good team, then frankly speaking you cannot pull off such a big event. तो kudos to your team. मैंने उनका आपकी टीम को भी बोला कि जब स्पीकर्स का डिनर था तो उनको हाथ जोड़ के मैंने थैंक यू बोला कि such a fantastic job you have done, and thank you to you also for bringing it up. जैसे मैं हमेशा बोलता हूँ, sky is not the limit and we are going to double it up in our next event. So thank you so much.
Thank you to you also for these kind words. तो आज हम बात करेंगे दीपावली की। कार्तिक जी, दीपावली के जो है दो परम दो परंपरागत इंटरप्रिटेशंस हैं कि दीपावली क्यों मनाई जाती है। उसमें से एक तो चूँकि आज लक्ष्मी जी का अवतरण हुआ था समुद्र मंथन में वरुण जी जो थे वो लक्ष्मी जी को लेकर निकले थे और उन्होंने लक्ष्मी जी को विष्णु जी को दिया था। और आप ये देखें कि कन्यादान में जो श्लोक पढ़ा जाता है वो भी इसी घटना का पढ़ा जाता है। इसी को बोलते हैं ना कन्यादान क्यों कहते हैं।
करेक्ट,
हमारे बहुत सारे वोक्स हैं, वो कहते हैं कि साहब आप कन्यादान क्यों कहते हैं? भाई आपको विष्णु मानते हैं और वरुण जी लक्ष्मी को लेकर आए हैं और विष्णु जी को दान दे रहे हैं, इसी संदर्भ में कन्यादान कहा जाता है। बाकी आपकी जो इच्छा हो वो आप कर लें। यदि आप अपनी कन्या को लक्ष्मी नहीं मान सकते फिर क्या हो सकता है, फिर तो आप अभागे हैं।
बिल्कुल।
तो ये तो लक्ष्मी जी का प्रसंग है कि समुद्र मंथन में लक्ष्मी जी का अवतरण आज हुआ था, तो वो लक्ष्मी पूजन होता है आज के दिन। और दूसरा वो कथा है कि राम जी जो थे वो लंका विजय करके आज के दिन अयोध्या पहुंचे थे, तो इसलिए वहां पर दीपों की अवली दीपावली। तो ये दो परंपरागत जो है वो विशेषकर से आम जनता के लिए ये बात होती है। लेकिन हम जानते हैं कि दीपावली का और विशेषकर ये जो अमावस्या है, कार्तिक अमावस्या है, इसका बहुत सारे परंपराओं में अत्यधिक महत्व है। जैसे तंत्र में इसका अत्यधिक महत्व है, ज्योतिष में इसका अत्यधिक महत्व है। तो ऐसा क्या है, यह अमावस्या जो है क्यों क्यों विशेष है?
अ, देखिए संजय जी, सबसे पहले आपका कन्यादान पे एक बातें हैं। ज्योतिष में जो कन्या राशि होती है वो नेचुरल सिक्स्थ हाउस होता है। हाँ, सिक्स्थ हाउस होता है ruled by Mercury, that is the natural sixth house and it is twelfth from the seventh house of marriage. So जो सिक्स्थ हाउस होता है वो प्योरिटी होती है, और, और shall we say the virgin phase of a human being. Seventh house is the marriage and eighth house is the transformation of the marriage और डिवोर्स। सो ये जो सिक्स, सेवेंथ और एट्थ हाउस है वो इन अ वे गृहस्थ आश्रम के तीन फेजेस हैं, where there is a time where learning is everything, where we don't know anything about the grihastha ashrama. Then the phase comes into the seventh house, which is natural Tula Rashi, and वहां पे हमारा संसार करता है। और then comes the eighth house, which is either spirituality, divorce or a big transformation which changes you for life. तो एक तो ये एस्पेक्ट है। अच्छा, दूसरा, जब हम दिवाली पे आते हैं तो it is very important for us to understand that every event or any festivity, so to say, is associated with a particular rashi.
जैसे हम व्यास पूर्णिमा बोलते हैं तो it has got lot of importance between Sagittarius and Mithun राशि। तो वो जो एक्सेस होता है वन सेवन का, वो इंपॉर्टेंट होता है, and that is in a way the access of Guru and shishya, where Jupiter is the Guru, Dhanu Rashi, and Mercury is the Shishya, which is Gemini. उसी हिसाब से दिवाली का whole concept is related to Amavasya, but Amavasya तो हर महीने होती है। Why is Diwali only when it is in Tula? क्योंकि natural Tula is our seventh house.
जी।
So अगर हम समझे कि लग्न is the first house, the seventh house is our dwara और the, the one through which we are going to look at the world view. और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारे द्वार में कोई बाधक ना हो, otherwise our world view is going to be distorted. काफी बार हम लोगों को मिलते हैं who are always pessimistic, हर चीज में नेगेटिविटी करते हैं।
हम्म।
हाँ, वो जैसे फूफा जी की तरह, वो उनको हर चीज में <laughs> इतना बड़ा इवेंट हुआ यार मेरे को यार ये प्रॉब्लम हो गया, इतना बड़ा इवेंट हो गया यार मेरे को यार ये नमक कम लगा, तो मैं उनको बोलता हूँ कि भाई तुम ही कर लो।
<laughs> हम्म।
हाँ, so what I'm saying is a very, very important thing that as much as you might feel that we are the Lagna, the fact of the matter is कि भाई we are also the seventh house.
हम्म।
क्योंकि ज्योतिष में एक सीक्रेट टाइम होता है संजय जी, जिसको हम आधन चक्र कहते हैं। सो टेक्निकली हम सबको लगता है we are born outside the womb of our mother, लेकिन fact of the matter is we are born in the womb of our mother. There was a time when the egg got fertilized and this is called as Raj Jyotish. So जो राजा जो होते थे, उनके जो ज्योतिषी होते थे ना, वो उस वक्त उनको गाइडेंस देते थे कि भाई राजा, this is the night you have to meet with the queen tonight, because if we are going to get the egg fertilized tonight, the raja is going to be a great raja. तो काफी बार लोग मुझे पूछते हैं कि कार्तिक जी यार एस्ट्रोलॉजी, ज्योतिष और राज ज्योतिष में क्या फर्क होता है? तो मैं बोलता हूँ बहुत फर्क होता है। जो राज ज्योतिष होता है वो देश के लिए किया जाता है। तो मैं जब खड़ा होके कहता हूं कि भाई योगी जी आने चाहिए और योगी जी पक्का आएँगे, तो उसमें मेरा कोई स्वार्थ नहीं है।
हम्म। <laughs>
इनफैक्ट मैं तो अपना नुकसान ही करा रहा हूं कि मेरे जो कॉन्टैक्ट्स है वो शायद मेरा फोन लेना बंद कर दे। बट मेरा तो सिंपल चीज है कि भाई देश के लिए क्या अच्छा है, देश के लिए ठीक है, और योगी जी की कुंडली, वो दो चीज मुझे मैच करनी है और मैंने हर हर महादेव कह दिया।
हम्म।
So coming to that, तुला राशि इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि जो तुला राशि है that is our external half, that is ruled by Shukra and that is also Bhuloka. जैसे बारह राशि होती है उसमें अलग-अलग लोक होते हैं, तो the loka in which we stay is called Bhuloka and तुला राशि is Bhuloka which is ruled by Mangal. यहां पे कॉन्ट्राडिक्शन आता है।
तो मंगल बोलता है कि listen, I am the owner of Bhuloka, मेरे पास तो सारी जमीन है। महालक्ष्मी कहती है कि अरे यार मेरे पास इतना पैसा है कि तेरी जर-, सारी जमीन खरीद सकती हूँ। That's why Shreem Bija is in the seventh house.
हम्म, हम्म,
काफी बार लोग मुझे पूछते हैं कि कार्तिक जी क्या करना चाहिए दिवाली में, मैं बोलता हूँ यार माता जी को एक कमल चढ़ा दो और श्रीम पे मेडिटेशन कर लो, because that Shreem Bija causes a yoga which we call it a Shrimanta yoga. तो Shrimanta yoga is not just second lord in lagna, it is also seventh lord association.
hmm.
और दोनों सेकंड लॉर्ड और सेवेंथ लॉर्ड का association is because of Venus Mahalakshmi, and that is causing the Shrimanta yoga. So if you have to do a simple remedy, just do Shreem Bija. So it is a conflict between Mangal and Shukra, which is in a way controlled by that Shreem Bija, so that you can stay in Bhuloka, at the same time you can have lot of prosperity. और इसलिए ये तुला राशि is extremely important, and that is the secret as far as Jyotish is concerned.
जी बिल्कुल सही है। और वैसे भी आप देखिए, आपने कन्यादान से आरंभ किया था, कन्यादान का जो मंत्र है वो कितना, अ, सुंदर है। दाता हम वरुणो राजा, मैं वरुण राजा जो है, मैं दाता, दाता हम वरुणो राजा द्रव्यमादित्य दैवतम वरौ सौ विष्णु रूपेण प्रतिग्रहणा त्वयं विधि। ये लक्ष्मी जी को लेके आए हैं वरुण जी, ये कह रहे हैं कि साहब कि मैं दाता हूँ और वरो सौ विष्णु रूपेण, जो वर विष्णु रूप वाला है वो इनको ग्रहण करे।
बिल्कुल।
तो विष्णु जी को, अ, लक्ष्मी जी को वो प्रदान करते हैं। तो साहब, तो विष्णु जी तो एक प्रकार से ये माना जाए कि श्री उनको जब मिल जाती है, जब वो श्री स्वरूप हो जाते हैं, तब वो पूर्ण हो जाते हैं विष्णु जी। और इसीलिए देखिए कि हमारे यहाँ सभी के नाम के आगे श्रीमंत या श्रीमती लगाया जाता है।
बिल्कुल,
विदाउट श्री नो मैन और no woman is complete.
absolutely. That's why the concept of the other half is based on Lagna in the seventh house. आपका सेवेंथ हाउस जब तक ठीक नहीं है तब तक ये भूलोक में आपका स्टे अच्छा नहीं होगा। See, we are all in a transit lounge to a certain extent, right? It is all about सबको रोना है।
Correct, correct, correct.
मैं हमेशा सबको जोकिंगली कहता हूं, आवर कॉन्सेप्ट के वेदर हम जिंदा है कि नहीं जिंदा है इज बेस्ड ऑन वेदर हम रोए कि नहीं रोए। हम रोते हैं वो कंफर्मेशन है डॉक्टर को कि अरे यार बच्चा जिंदा है, delivery is not failed. So what is the, what is the secret message over there? कि भैया रोना सबको है क्योंकि भूलोक है। The only difference is whether you are going to cry in your BMW और whether you are going to cry in your road. That is going to be confirmed by Mangal in your horoscope, because at the end of the day, net net, it is his loka.
करेक्ट। तो ये तो आपके ज्योतिष का हो गया, लेकिन ज्योतिष, ज्योतिषी जो है वो देखते हैं कि बहुत सारे ज्योतिषी जो है वो अनुष्ठान करते हैं कार्तिक अमावस्या की रात्रि को। ये भी सिद्ध है कि कार्तिक अमावस्या की रात्रि जो होती है वो डार्केस्ट नाइट होती है।
Yes.
सबसे अंधियारी रात जो है वो कार्तिक अमावस्या की रात ही होती है, रात्रि होती है। इसमें तंत्र वाले भी जो है वो अनुष्ठान करते हैं, श्मशान में अनुष्ठान करते हैं या अन्य जो भी बड़े तांत्रिक अनुष्ठान है वो कार्तिक अमावस्या को होते हैं। इसका क्या कारण?
फॉर ब्लैक मैजिक तो इट इज द बेस्ट तिथि, क्योंकि द तिथि is ruled by Rahu. Rahu is the master black magician and Rahu is the co lord of the sixth house. काफी लोगों को नहीं पता है, उनको लगता है जो कन्या राशि है वो एक्चुअली रूल्ड बाय मर्क्यूरी है। It is co-lorded by Rahu also, because that is the corruption that he brings in the Kanya. So to break the virginity of a male or a female, a Rahu is required. Pure Mercury तो बच्चा है, वो तो बोलेगा कि यार मेरे को इस सब में इंटरेस्ट नहीं है। So for Brahma to create sansara, it was very important for him to corrupt this Mercury. That's why Virgo is the co-lord and we were all created. जो ब्रह्मा ने क्रिएशन की संसार की, वो सिक्स्थ हाउस से की थी, and that's why the sansara is imperfect, because it is created from sixth house. Sixth house is the house of Shadripu. So anybody saying कि यार मेरे में कोई षड्रिपु ही नहीं है, वो झूठ बोल रहा है, because you are defining the basic rule of your creation. Coming to the Amavasya factor, see Amavasya is ruled by Rahu.
correct.
Rahu का ये डार्केस्ट तिथि है। So in a positive way we can say that for people, you know, मैं हमेशा बोलता हूँ there is a left hand and a right hand. हाँ, आप भगवान से मांग सकते हो कि महादेव ये मेरी इच्छा है, you know, जैसे मैंने पहले भी बोला था, अर्जी हमारी मर्जी तुम्हारी।
हम्म।
हाँ, द अदर वे अराउंड is कि भाई मेरे मुझे वो बहुत पसंद है यार कार्तिक जी, कुछ भी कर दो यार, ब्लैक मैजिक कर लो, लेकिन वशीकरण कर लो, लेकिन आपको जितने पैसे चाहिए दे दूंगा, लेकिन आप मेरी शादी उनसे करवा दीजिए। That is trying to force God. और मैं हमेशा लोगों को बोलता हूं कि भाई देख लो, you know, उसमें साइड इफेक्ट बड़े हैं, राइट? बिकॉज दैट
वो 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 है ना कि हाँ, गीता में कहा गया है ना कि चार तरह के लोग होते हैं, आर्त जिज्ञासु अर्थार्थी ज्ञानी च भरतर्षभ। तो एक तो आर्त जो पीड़ित होता है, और जिज्ञासु, और तीसरा जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, अर्थार्थी। वो ट्रांजैक्शनल जो है, ये मेरे इस विचार से 99% तो अर्थार्थी ही है और ज्ञानी तो बहुत ही कम होते
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। जैसे सिद्धि विनायक में मैं, मेरा एक दोस्त था, वो बोलता था कि कार्तिक जी मैं हमेशा सिद्धि विनायक जाता हूँ, चल के जाता हूँ और मेरा लाखों का कॉन्ट्रैक्ट you know पास हो जाता है। तो मैंने बोला कि क्या तुम क्या मन्नत डालते हो? बोला पांच पेड़े की रखता हूँ। मैं बोला करोड़ों का काम करवाते हो और गणेश जी को पांच पेड़े मिलते हैं। मैं बोला ये तो ठीक नहीं है।
हैं। दूसरी बात तो वो तो सिद्धि विनायक मंदिर है, वहां तो आपने जैसा उस दिन डिस्कस किया था कि उनकी सूंड तो दाहिनी तरफ है, तो वहां आप रिद्धि के लिए क्यों जाते हैं?
हाँ। एग्जैक्टली, exactly. So that is that is the thing कि lot of people don't understand कि अमावस्या is a darkest tithi and in a way darkest tithi is telling कि यार इससे ज्यादा डार्क तुम्हारा हो नहीं सकता है। इट इज लाइक आप क्रिकेट में जीरो पे आउट हो रहे हो तो नेक्स्ट इनिंग में जीरो से तो ज्यादा नीचे जा नहीं सकते हो। So it is giving you a hope and that hope is given by Mahalakshmi. Generally the darkest tithi Amavasya is ruled by Mahakali.
Ji.
And this is one tithi in which Mahalakshmi takes over. They are all the same, but at the end of the day, this particular tithi is the tithi in which you can get abundance, provided you know which Lakshmi you want. See, काफी बार तो लोग वो भी कंफ्यूज होते हैं कि भाई अष्टलक्ष्मी में से कौन सा फॉर्म उनको चाहिए।
हम्म, अष्टलक्ष्मी।
मैं तो जैसे लोगों को बोलता हूँ यार I am a follower of Deep Lakshmi या ज्ञान लक्ष्मी।
हम्म।
हाँ, वो होगा तो ठीक है, हमको चंचल लक्ष्मी नहीं चाहिए। ज्ञान जो है वो लाइट है। If you have the light of Lakshmi, जैसे मेरे दादाजी कहते थे कि कार्तिक जब तक एक ब्राह्मण के पास पोथी है ना, वो कभी भूखा नहीं सोएगा।
हम्म।
So we are all followers of knowledge, and if you follow the light of knowledge, आप कभी भूखे नहीं सोओगे और आपकी हमेशा इज्जत होगी। So I always tell people, जैसे काफी बार लोग मुझे बोलते हैं, बहुत ही गर्व से कहते हैं, कार्तिक जी हमने कुबेर की पूजा रखी है, आप आओगे? मैं बोला कुबेर की पूजा क्यों रखते हो, आपको कुबेर का वाहन पता है?
हम्म।
तो वो बोलता नहीं कार्तिक जी क्या होता है कुबेर का वाहन? मैं बोला कुबेर का वाहन मनुष्य होता है। बोलता क्या बोलते हो आप? मैं बोला यार हम सब कुबेर को लेके ही बैठे हैं, he is giving a carrot in front of us every year, जिसके पीछे हम भाग रहे हैं, and we are losing our focus कि भैया why are we born in the first place. हमारा जन्म सिर्फ गाड़ी बंगला के लिए तो नहीं हुआ है, कोई हायर पर्पस के लिए हुआ है। वो हायर पर्पस हमको ना मिले, वही तो मेन कुबेर का काम है। And that's why he is the brother of Ravan.
हम्म।
सो वो तो तुमको यार ग्लासेस पहना के रख रहा है and he is ensuring that you don't go in the path of your final moksha, और आप उसी की पूजा करके उसको और स्ट्रॉन्ग कर रहे हो।
देखिए लक्ष्मी जी ने भी कुबेर को साइडलाइन किया और गणेश को चुना।
बिल्कुल।
देखिए ये जो लक्ष्मी और गणेश जी की जो पूजा होती है, लोग कहते हैं साहब लक्ष्मी जी की और गणेश जी की पूजा क्यों होती है, लक्ष्मी जी विष्णु जी के साथ क्यों नहीं आते? वो भूल जाते हैं कि विष्णु जी तो इस समय योग निद्रा में,
करेक्ट, करेक्ट।
ये समय विष्णु जी की योग निद्रा का है। और लक्ष्मी जी ने विष्णु जी से कहा, क्योंकि लक्ष्मी, लक्ष्मी जी सबको धन धान्य देती हैं, वो तो कहती लेकिन आपका ये जो तिजोरिया है, ये, ये जो ट्रेजरी के ऊपर बैठा हुआ है, ये तो महान कंजूस है, इसको लेके तो मैं कैसे जाऊंगी, तो मुझको तो ये, ये गणेश जो है ये मेरे पुत्र समान है, इसको आप दीजिए वरदान। तो उनको वरदान मिला, तो वो कोष जो है इस समय गणेश जी के चार्ज में होता है, तभी वो गणेश जी को लेके अपने पुत्र समान गणेश जी को लेके आती हैं। और जो लोग इस समय कुबेर की पूजा करेंगे वो तो भूल जाएंगे कि साहब कि कुबेर जी को तो साइडलाइन करके लक्ष्मी जी गणेश जी को लेके आई।
बिल्कुल, बिल्कुल। मैं हमेशा कहता हूं कि लोगों को क्या मांगना है वो भी एक आर्ट है। आप महादेव के पास, मैं काफी बार लोगों को पूछता हूँ, यार तुम्हारे पास महादेव के पास, चलो मैंने कुछ भी वास्ता वास्ता फोन वोन लगा के पहुंचा दिया, तुम मांगोगे क्या? Have you ever thought of it कि कई बार महादेव आ गए या जो भी आपके इष्ट है, साईं बाबा मानो या कोई भी आप मानो, वो अगर सामने प्रकट हो गए तो आप मांगोगे क्या? तो उसका आंसर ही नहीं है। So it is it is high time at least JD जिस लेवल पे हम काम करते हैं, भारत का लिए तो हम काम कर ही रहे हैं, but at a spiritual level we all need to understand कि हम मांगेंगे क्या। देखिए, मैं एक सिंपल एग्जांपल, जैसे मैंने कल ट्वीट किया था, अ, शेख मोहम्मद और हमारे सारे अ, शेख जायद वगैरह ने भी ट्वीट किया था दिवाली के लिए।
जी हाँ।
तो काफ़ी चीज़ जैसे जेडी के भी हमारे जो चीज़ था उसमें मैंने बोला था I stay between two Islamic world, और मैं ये एक
हाँ, हाँ, आपने, आपने टू इस्लाम्स की बात की थी उसने।
हाँ, और मैंने, मैंने क्यों किया था, you know lot of the viewers, you know, uh, Sanjay ji, you know will, uh, share the link in the, uh, description, uh, तो इनिशियल पार्ट आप वहां से देख लेना।
<laughs>
बट ये चीज मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि मुझे यहाँ पे 22 साल हो गए, मैं कुछ 6 महीना 1 साल से नहीं रह रहा हूँ, 22 साल से रह रहा हूँ। और मैं फ्लाइट से आते टाइम मैं सोच रहा था कि मैंने ऑन एन एवरेज 2 से 2.5 लाख किलोमीटर गाड़ी चलाई होगी, और इतनी गाड़ी चलाने के बाद Sanjay ji, there is not even a single time जहां पे हमारी गाड़ी रुकी है क्योंकि कुछ लोग रास्ते में नमाज पढ़ रहे हैं।
And this is suppose to be the den. क्यों नहीं हुआ? ऐसा नहीं है कि नमाज नहीं पढ़ते हैं, but it is just that it is govern by rule of law कि भाई पब्लिक को कोई इनकन्वीनियंस नहीं होनी चाहिए। अभी दिवाली है तो दिवाली में कोई रास्ते पे गाड़ी रख के नहीं जा सकता, तो जो रूल सबके लिए है वो रूल आपके लिए भी है, and which is the right way of doing it. एक माइंडसेट के बारे में मैं संजय जी आपके और हमारे श्रोता को कहना चाहता हूं।
जी।
मैं स्पेन में था, हाँ, बार्सिलोना में था, एंड ये आठ एक महीने की बात है। एंड ड्राइवर के साथ मैं बात कर रहा था, गाड़ी में बैठा ड्राइवर के साथ बात कर रहा था, तो भाई क्या चल रहा है यहाँ पे? तो बोले सर जी यहाँ पे हमने दो मसाजिद कर ली है और इंशाअल्लाह यहाँ पे इस्लाम नाफिज कर लेंगे। तो मैंने बोला कहाँ पाकिस्तान से हो? तो बोला सर आपने मेरे को शक्ल से पहचान लिया। मैंने बोला नहीं अकल से।
अकल से पहचान लिया।
आप समझ रहे हो, ये वहां पे उसकी कर्म भूमि है। कट टू, मैं सोमनाथ में था एक महीने पहले, आपको भी पता होगा, और वहां पे मैंने ध्वजा चढ़ाई सोमनाथ के मंदिर में। तो पंडित जी ने पूछा कार्तिक भाई आपका संकल्प क्या करे? तो मैंने बोला मैं मेरे लिए तो कुछ मांगता नहीं हूं। तो बोला नहीं फिर भी हमको संकल्प में कुछ तो कहना पड़ेगा। मैं बोला कि सनातन का जो ध्वज है वो हमेशा उड़ता रहे और मेरे भारत विच इज माई जन्मभूमि और UAE जो मेरी कर्मभूमि है उसकी फ्रेंडशिप हमेशा बनी रहे। This is the difference between mindset what I am talking about. मैं यहाँ पे कंट्रीब्यूट, मैं यहाँ पे हमेशा सोचता हूं कि यार every year I should be able to contribute more to UAE. ये एक नॉर्मल हमारा थॉट प्रोसेस होता है। हम ये नहीं सोचते कि यार मैं ये मेरा हो जाए, ये मेरा कन्वर्ट कर ले, यहाँ पे हम हिंदुइज्म ला दें। नहीं, जो है वो ठीक है, पर आपका जब माइंडसेट पॉजिटिव होता है टुवर्ड्स योर कर्मभूमि, they start respecting you and as a by product you get a wonderful temple. तो मैं हमेशा लोगों को कहता हूं कि भैया एक बार होता है कथनी और करनी। आप UAE को उनकी करनी से समझो कि उनको शत्रुबोध है, उनको पता है कि कौन उनके लिए प्रॉब्लमेटिक है एंड कौन उनके लिए एसेट है। सो हर चीज कहीं नहीं जाती है, बट करनी से, उनकी करनी से they are they are telling very very clearly and people who are smart will understand that.
आपके यहाँ दिवाली कैसे मनाई जा रही है? आपके यहाँ तो शायद आज है ना दिवाली?
यस, हम, हम आज मना रहे हैं and it is fantastic. In fact मैं ट्विटर पे वीडियो डालूंगा just to just for people to understand कि किस लेवल पे हम लोग यहाँ पे लाइटिंग करते हैं, फटाके फोड़ते हैं। जैसे वो जो दिल्ली वगैरह में, इंडिया में वो किज्म होता है कि यहाँ पे ये हो गया यार दिवाली हम क्रैकर फ्री मनाए, ये फ्री मनाए, वो फ्री मनाए, वो कुछ नहीं होता है। इनफैक्ट दिवाली के लिए जैसे कितनी जगहों पे स्पेशल फटाके वगैरह जलाए थे from the royal family themselves and and the government themselves, कितनी जगह पे।
सो, ये सब जो चलता है काफी चीजें, इसलिए मैं बोलता हूँ कि यार मुझे बड़ा रूड शॉक होता है कई बार जब मैं भारत में लैंड होता हूँ कि भाई ये सब तो मैं वहाँ पे नहीं देखता हूँ यार, ये यहाँ पे क्यों चल रहा है। इसलिए मैंने बोला कि यार Bharat really needs to think on two terms. एक तो भाई democracy can it function in the way it is, और whether it should be a controlled democracy, और importantly whether we can have elections every 3 months 6 months. तो मैं तो बड़ा एडवोकेट,
<laughs>
5 साल में एक बार एटलीस्ट वो तो कर दो आप एटलीस्ट। आपको एक सिंपल एग्जांपल देता हूँ संजय जी, यहाँ पे पान खाना अलाउड नहीं है, राइट?
हम्म,
क्यों अलाउड नहीं है? क्योंकि आप पान खाओगे तो थूकोगे।
हम्म,
एक इंडियन रेलवेज का एक सिंपल बजट है कि भाई they spend, uh, I think 2000 to 2300 crore just to clean the red spots.
हम्म।
पर मैं बोला कि भाई किसी भी पॉलिटिशियन को अगर वो बंद करना है तो वो बंद कर ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है। He knows there is a problem, he knows कि Bharat will be very clean without that, but उसमें वो गट्स ही नहीं है, वो पक्का इलेक्शन हार जाएगा। और अगर वो कर भी लेता है तो कोई और स्टेट वाला बोलेगा कि सर हमारे यहाँ पे 3 महीने में इलेक्शन है, सर अभी ये थोड़ा पोस्टपोन कर दो। वो पोस्टपोन करेगा, तब तक कोई और बोलेगा सर हमारे यहाँ पे 3 महीने में इलेक्शन है, सर ये मत करो। So there are lot of good decisions which can be good for Bharat cannot be taken because of the structure in which Bharat is currently.
Correct, या ये करेक्ट, एब्सोल्युटली। अब देखिए आप, लेकिन यहाँ पे तो स्थिति है, आपके यहाँ तो, अ, शेख और, अ, उनके मिनिस्टर्स और सारे के सारे ग्रीटिंग्स दे रहे हैं, और यहाँ पे कुछ चीफ मिनिस्टर्स ऐसे, वो डीएमके का चीफ मिनिस्टर है, नाम अपना स्टालिन रखता है और हिंदुओं के वोट से जीतता है, लेकिन उसने दीपावली पे ग्रीटिंग्स नहीं दी।
करेक्ट. और हमारे शेख साहब ने ना ही दी, शेख मोहम्मद और शेख जायद ने, बल्कि सारी लैंग्वेज में दी, अरेबिक में भी दी, हिंदी में भी दी, इंग्लिश में भी दी, ताकि जो जिस जो जिसने ना देखा हो ना सुना हो वो भी देख ले कि भैया हम आपके एजेंडे पे नहीं चलेंगे। For us country is above everything and that is the unwritten message that they are giving.
Absolutely. तो इसका मतलब ये है ना कि वो जो इस्लाम का जो ट्रेडिशनल इंटरप्रिटेशन है, जो कि मुस्लिम ब्रदरहुड वगैरह करते हैं या हमारे भारत वाले मुल्ला मौलाना करते हैं, और उससे तो वो दूर जा रहे हैं। इसका क्या लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट आप, आपने कहा था ना कि देर आर टू इस्लाम्स, इसको थोड़ा सा आप, आप आर्टिकुलेट करें कृपया।
और लॉन्ग टर्म में तो sir it is very clear that, uh, UAE and, uh, Saudis, they have made it very clear that we, we are going to go in the path of progress. So obviously उन्होंने स्वॉट एनालिसिस किया होगा कि अगर ये हमारा रोड मैप है तो what are our threats, what are our challenges, what are our opportunities.
और उन्होंने देखा होगा कि भाई इसमें माइंडसेट का ही गेम है। We can not have a radical mindset and a country moving, वो दोनों चीज तो नहीं होगा, because they are they are both pulling the country in an opposite direction. So either हमको सीरिया बनना है या हमको UAE के पाथ पे जाना है, तो UAE के पाथ में जाना है तो we will have to make it very clear कि भैया आप यहाँ पे आओ, काम करो, पैसा कमाओ, खूब कमाओ, लेकिन don't do nonsense over here. जो स्ट्रेटेजिक डिसीजंस है, हमको देश कैसे चलाना है वो हम डिसाइड करेंगे, तुम्हारे ज्ञान की जरूरत नहीं है। और अगर आपको ज्ञान देना है तो आपकी हमको जरूरत नहीं है। And they have, they have made it very clear in action. So अगर यहाँ पे you know you can't wave Palestine flag और you can not have profession processions, वो स्ट्रीट पावर आप नहीं दिखा सकते हो तो नहीं दिखा सकते हो भैया। और अगर दिखाओगे तो you will be deported, as simple as that. अगर आपको इमरान खान के बारे में, for example I will tell you sir, Nawaz Sharif stays in London.
हम्म।
जो लंदन में नवाज शरीफ के बाजू के लोग हैं उनका आप इंटरव्यूज देखो, लिटरली रो रो के कह रहे हैं कि यार हम लोग थक गए हैं, ये पीटीआई वाले यहाँ पे 24 घंटे खड़े रहते हैं, हमारा आना जाना तकलीफ हो गया। वही नवाज शरीफ अब आ जाए दुबई, कोई माइका लाल पीटीआई का उसके घर के बाहर खड़ा रहे और उसको परेशान करे, next moment deport. So what am I trying to say कि भाई UAE, Saudi, Oman and you know people who are who are part of this whole club, they have made it very clear कि भैया देखो यार, we want peace in the region. Middle East as a region as itself has its own challenges uh, with the whole Sunni, Shia, ये वो हजार टाइप के पॉलिटिक्स है. But apart from that, we want to be very clear that we want to be used as progress. यहाँ पे धंधे की बात करो, यहाँ पे काम की बात करो, यहाँ पे tell me where is a win win situation. ये सब फसाद वसाद की बात हमको नहीं करनी है। So they are doing their best. You know, I, I really salute the rulers. They have a very, very strategic mindset, and that's the reason we are all here. आज के थोड़ी है, 22 साल, और मेरे से भी ज्यादा लोग हैं जो लोग मतलब शेख मखतूम के टाइम से है, जिन्होंने शेख मखतूम और उनकी फैमिली को सिखाया था एंड दे रिस्पेक्टेड. और जो जेम्स करके यहाँ पे बड़ी एक स्कूल की एक फ्रेंचाइजी है, उनकी mother was the teacher to the old Sheikh. So they respected कि मेरी टीचर है, नाउ आप एजुकेशन यहाँ पे शुरू करिए। But that education is in the proper curriculum set. It is not based on the madrasa education और something like that. Very very rational, जैसे हमारा सीबीएसई बोर्ड होता है ये वगैरह।
तो मदरसे वगैरह तो सऊदी में भी बंद किए जा रहे हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। मैंने तो यहाँ पे कोई देखा नहीं, मैं तो कितने मतलब UAE मेरे locals also are friends, you know you talk to them Sanjay ji, they are very rational people. आप बात करोगे तो आपको लगेगा ही नहीं। And when you talk cut to you know with Pakistani itself over here, तो आपको पता चल जाएगा कि यार ये अपनी साइड वाला, जो मैंने वहां पे बोला था अमर हो अकबर हो एंथनी हो, सबका बाप रामलाल था। सो <laughs> तो ये सारे मतलब रामलाल की जो औलादे होती है, you know they are they are still in that mindset.
<laughs> हाँ।
और और मैं उनको बोलता हूँ कि यार किस माइंडसेट में रह रहे हो यार, the originals don't have a problem, the originals are thinking very strategic, why are you stuck in that mindset? तो ये ये पूरा गेम माइंडसेट का है, I am very clear about.
नहीं, उनको तो ये लगता होगा कि हम तो क्या है कि ये ओरिजिनल वाले जो है ये भटक गए हैं और हम यहाँ पे कब्जा कर लेंगे।
हाँ
तो कब्जा कर लेंगे, उनका तो कब्जा मेंटालिटी है हर जगह।
हाँ, तो उनको उनको पता चलेगा कि वो जब सोचेंगे भी तो तब तक वो कब के डिपोर्ट हो गए होंगे।
<laughs> नहीं, वो तो मैंने देखा था कि साहब की अ, जो UAE का जो सिस्टम है, इमिग्रेशन सिस्टम, तो वो पाकिस्तानीज को डिस्करेज करता है और इंडियंस को इनकरेज करता है।
इनफैक्ट सर इंडियंस को तो वीजा ऑन अराइवल दे दिया है and Pakistani visas are cancelled, means they are blocked. And I am talking about, जैसे uh, दो दिन पहले ही मैं पढ़ रहा था, Pakistani top entertainers and all उनके वीजा वीजाज रिजेक्ट हो रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे बेगिंग का वगैरह भी बड़ा प्रॉब्लम हुआ है। सो वो आते हैं, वैसे तो एक तो पीआईए की फ्लाइट में ही उनकी नेट प्रैक्टिस शुरू हो जाती है, वहीं से भीख मांगना शुरू कर देते हैं।
अच्छा, फ्लाइट में ही शुरू कर देते हैं।
हाँ हाँ, आपको मैं वो वीडियो भेजूंगा, it is it is very famous on Twitter. तो वो वहीं पे शुरू कर देते हैं।
अच्छा।
तो मैं बोलता हूँ ये भी ठीक है भाई, मैच तो कल है, आज नेट प्रैक्टिस तो करना है। तो फ्लाइट पे ही नेट प्रैक्टिस करते हैं। यहाँ पे वो they they become a big problem. In fact not even in UAE, in fact Saudi also. So Saudi ने भी in fact they have reprimanded their ambassador, they have told them that boss you know this is getting too much. और यहाँ पे तो almost it's very tough as a Pakistani to get visa. That is what I have heard and that is what I think is happening also. For Indians absolutely no problem, because at the end of the day sir, मेरा ये मानना है कि हमारा जो माइंडसेट है ना इज ऑलवेज कि भाई दूध में चीनी की तरह रहो and wherever you are going always think कि मैं कंट्रीब्यूट कैसे कर सकता हूँ। ये हमारा एक माइंडसेट होता है कि आप मुझे अगर जेडी में भी बुलाओगे तो मेरा फर्स्ट चीज ये है कि यार मैं जेडी के लिए क्या कर सकता हूँ। आप सोचोगे कि नहीं मैं कार्तिक जी के लिए क्या कर सकता हूँ। This is this is a very natural mindset that we are born with, and that is the mindset, frankly speaking, as a result of which, be it US, UAE या किसी भी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड, आप लंदन का फिगर्स देख लो सर, सारे जेल में 95% plus is all Pakistanis.
हम्म।
which is which is a huge number, huge number. Indians close to less than 0.1%, कोई एक आध हो। सो सो नंबर,
वो भी, वो भी जो, वो भी जो होंगे वो खालिस्तानी टाइप के होंगे।
हाँ, and number speak for themselves. So globally अगर यही ट्रेंड होता है, मैंने आपको अभी स्पेन का भी एग्जांपल दिया, आप आप सब जगह देख लो। So problem is that mindset. और और प्रॉब्लम ये है जो मैं रमनिक मान को, रमनिक पाजी को बोल रहा था कि उनका जो फेमस लाइन है वो जो उन्होंने इमरान खान के लिए बोला था कि एक तो बेवकूफ, ऊपर से over confident.
हम्म।
So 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 इन लोगों से भी जब बात करते हो तो उनकी बातें वही होती है कि यार कार्तिक जी हमारे पास तो बड़े वसाइल है, हमारे पास तो इतने मिनरल्स है कि हम तो वर्ल्ड बैंक को लोन दे सकते हैं। तो मैं बोलता हूँ कहाँ पे छुपा के रखें? नहीं नहीं वो तो हमने रखे हुए हैं, वो हम बताएंगे नहीं, वो केपीके में बहुत है, यहाँ पे बहुत है, वहां पे बहुत है। So they are under that same illusion. उनसे बात करोगे, सर एमिरेट्स हमने बनाई है, सर अफगानिस्तान को क्रिकेट हमने सिखाया, सर बांग्लादेश को क्रिकेट हमने सिखाया, UAE तो हमने बनाया, जर्मनी को हम लोन देते थे। So you know frankly speaking मेरे लिए तो एंटरटेनमेंट है, मैं तो बोलने देता हूँ उनको, लेकिन ठीक है, I get my two minutes of laughter, that's there.
करेक्ट। तो अब इस बार दीपावली भी दो दिन है, तो ये जो है ना हमारे यहाँ ये बड़ी, ये बड़ा एक संकट वाला होता है कि साहब के जो है वो जिस दिन तिथि आती है उसी दिन मनाना है या कि उदया तिथि को मनाना है, आप, आप लोग इसको कैसे तय करते हैं?
हाँ। सो इसमें दो कॉन्सेप्ट होते हैं संजय जी। एक होता है कि देखो बाय बाय नेचर जो वारेश होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, and that is based on the sunrise time. जैसे मेरा जन्म हुआ था let's say around 5:30 AM in the morning, लेकिन सूर्योदय था अराउंड छह बज के बाईस मिनट पे।
हम्म।
तो भले मैं मेरा सॉफ्टवेयर में जब लिखूंगा तो मैं चार मई लिखूंगा, लेकिन technically I am born on the third May,
hmm.
because the tithi, the sunrise tithi is very very important. तो मॉर्निंग में yesterday was Chaturdashi. So Chaturdashi, Krishna Chaturdashi for us is Shiva Puja. There is no better tithi to do Shiva Puja than Krishna Chaturdashi tithi, because that is again ruled by Shukra.
hmm. hmm. Hmm.
So all your relationship problem, ये अच्छी एक रेमेडी हो सकती है हमारे व्यूअर्स के लिए भी। आपको अगर कोई रिलेशनशिप प्रॉब्लम है, शादी नहीं हो रही है, और any part part you are going through a divorce और whatever it is, just start doing Shiva Puja on Krishna Chaturdashi, which is one day before Amavasya. Very simple to remember. But Diwali has to be on Amavasya. वो तिथि का ही इंपॉर्टेंस है, क्योंकि वो अमावस्या तिथि इन तुला, is the whole magic of Mahalakshmi. वो उसके लिए हमको रात की तिथि देखनी पड़ेगी, because that is the darkest tithi. So you have to find out where the Amavasya is in the nights. For some region it was yesterday, for some places it will be today. So that, that's the only, uh, simple thing. So it all depends on latitude, longitude, and that's how you have to take a call.
तो दुबई में आज है।
Uh, I, I, I did my Shiva Puja in the morning. So again, it's a secret rule. So let's say, uh, म-, मेरे लिए वो तुला राशि बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने हमेशा बोला दो कॉन्सेप्ट है मुहूर्त के लिए। एक तो आपका सप्तम भाव देख लो, because your seventh house is like Tula, and seventh house is your dwara, your business, your associations are all in the seventh house. How do you deal with people and everything is seen from your seventh house. So एक तो चलो आपको ज्योतिष का ज्ञान ना हो या किसी को ना पता हो, तो आप एक नेचुरल तुला ले लो, तो मॉर्निंग 5:30 का मुहूर्त ले लो या शाम को 5:30 का मुहूर्त ले लो। So either the lagna is Tula or the seventh house is Tula. Or the best is you take your seventh house and start doing puja on that particular, uh, lagna. तो आजकल तो फ्री सॉफ्टवेयर है, आप अगर टॉरस लग्न हो, वृषभ लग्न हो, तो वृश्चिक लग्न पे आप अपना पूजा शुरू कर दो, because that is your natural seventh house and that will be fantastic muhurta for you. So these are very, very small but, uh, simple secrets to how muhurta is actually looked.
Okay, तो ये आप दीपावली के दिन जो है वो केवल लक्ष्मी पूजन, अ, और, अ, दीपों का जो आपका जो है दीपदानम, ये ही नहीं होते, कई और भी रिचुअल्स लोग फॉलो करते हैं। जैसे आपने कहा कि आप शिव पूजा करते हैं, तो ये अलग-अलग जो, अ, संप्रदाय हैं उसमें क्या, अ, अलग-अलग होता है?
See, at the end of the day, आप अपना इष्ट देव तो बदल नहीं सकते हो।
हम्म।
हाँ, तो वो जैसे मेरे लिए तो फ्रैंकली स्पीकिंग मैं सबका रिस्पेक्ट करता हूँ, पर मेरी शिव पूजा ऐसी है कि मैं जगन्नाथपुरी में भी जाऊँगा तो ऑटोमेटिकली मेरे से ओम नमः शिवाय निकल जाएगा, रादर नमः शिवाय ही निकल जाएगा। तो मैं कितनी भी ट्राई करूँ, महालक्ष्मी मंदिर में भी होगा तो नमः शिवाय, ये नेचुरल है।
हम्म।
सो महादेव को तो मैं छोड़ नहीं सकता हूँ।
हम्म।
Similarly I always tell people कि भाई आप पंचदेवता पूजा को तो आप भूल ही नहीं सकते हो। Overlapping on that, if you are doing to do something which is a Saraswati puja or anything else which is there, वो एक अलग बात है, पर आप पंचदेवता पूजा तो आप भूल ही नहीं सकते हो, because that is your root. और पंचदेवता में आपका गणेश जी आ ही जाते हैं, and it all starts from Guru.
मैं रमनीक पाजी को कह रहा था कि रमनीक पाजी I am very very you know एक सरदार होता है ना, वो मेरे लिए एक नेचुरल लाइकिंग हो जाता है। तो उन्होंने पूछा क्यों? मैंने बोला यार because you are guru worshippers.
हम्म।
जो गुरु के वर्शिपर्स होते हैं और मैं वैल्यू समझता हूँ गुरु की, तो मेरे लिए भैया पाजी जब मैं पगड़ी देखता हूँ तो ऑटोमेटिकली मेरा मन पिघल जाता है। So always start with your guru and then go to Ganesha and then the order of it and then your Ishta Devata. See, you can never forget your Ishta Devata, which is the 12th from the Atmakaraka in the Navamsha. ये थोड़ा टेक्निकल सब्जेक्ट है तो मैं इस पे डिटेल में नहीं जाऊंगा, पर सबके इष्ट होते हैं, जनरली तो वो फैमिली में ही होते हैं, you know, तो you from tradition to tradition they will do and then do the Lakshmi puja. और एक चीज मैं हमेशा बोलता हूं कि काफी लोग धतूरा ऑफर करते हैं वगैरह, that is absolutely that that is avoidable.
जी हाँ।
आपको ऑफर करना है तो आप ऑफर कीजिए शुगर के। सबसे रिलेशन मेरे मधुर हो, मेरा दुश्मन भी हो उससे मेरे रिलेशन मधुर हो जाए। मैं क्यों सोचूं कि भाई मेरे दुश्मन का बुरा हो, ये तो हमारी परंपरा है नहीं। हाँ, जब टाइम होता है तलवार उठाना पड़ता है, that is a different thing all together, but मैं डे टू डे रिलेशनशिप्स की बात कर रहा हूँ। सो आई ऑलवेज से कि you know don't get into it, you know offer, do the things which are good, सबका कल्याण हो, उसमें आपका भी हो जाएगा एंड बाय प्रोडक्ट सबका हो जाएगा।
जी।
सो आई ऑलवेज से कि go with the positive thing, offering of sugar cane, and जो मैंने पहले बोला था महालक्ष्मी को लोटस ऑफर करो विद श्रीम बीजा। जब आप वो लोटस को रेडी भी कर रहे हो, कीप रिपीटिंग दैट श्रीम बीजा इन योर माइंड। अगर हो सके तो थोड़ा फ्रेग्रेंस लगाओ, हाँ, अत्तर हो, चंदन हो, घिसा हुआ चंदन हो तो, तो best. Then offer to Mahalakshmi, Shri Mahalakshmi नमः। It's simple, simple remedy will work bullseye.
करेक्ट। तो आइए फिर इसी पॉइंट पर आज की चर्चा को हम विराम देते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, दर्शकों का भी बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और लक्ष-, लक्ष्मी माता की जय।
Thank you so much. नमः शिवाय।
ओम श्री महालक्ष्मी नमः।
नमः शिवाय। नमः शिवाय।